नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 16 फरवरी 2022 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहले ये अपडेट देखिए, यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा को लेकर के है। लिखा कि गणित के प्रश्न पत्र में 27 फीसदी सवाल गलत है। UPHESC की ओर से जारी असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा की संशोधित उत्तर कुंजी को लेकर के रोज नए विवाद सामने आ रहे हैं। अब गणित विषय के अभ्यर्थियों ने संशोधित उत्तर कुंजी पर सवाल उठाए हैं। आयोग ने गणित की उत्तर कुंजी से 19 प्रश्नों को गलत मानते हुए उन्हें हटा दिया है और अब प्रश्न पत्र तैयार करने वाले विशेषज्ञों की योग्यता एवं UPHESC की कार्यप्रणाली पर ही सवाल उठ रहे हैं। आयोग ने प्रदेश के शासकीय महाविद्यालयों में सैंतालीस विषयों में 2002 पदों के लिए परीक्षा आयोजित की थी। परीक्षा के बाद अभ्यर्थियों ने अंतिम उत्तर कुंजी पर आपत्तियां मांगी गई थी। हालांकि अंतिम उत्तर कुंजी जारी किए जाने में भी व्यापक पैमाने पर गलतियां की गई थी और आयोग को कई विषयों की संशोधित उत्तर कुंजी जारी करनी पड़ी थी। अब जब फाइनल आंसर की जारी की गई तब गणित विषय में 27 फीसदी सवाल गलत हैं, यानी कि 70 प्रश्न इस परीक्षा में पूछे जाते हैं और 70 में से 19 सवाल आयोग ने उत्तर कुंजी से हटा दिए हैं गलत मानते हुए। यहाँ पर भी देखिए स्पष्ट रूप से दिया कि कैसे बना पेपर। 70 में 18 प्रश्न गलत निकले। यहाँ पर 18 की बात की गई, वहाँ पर 19 की बात की गई है। ठीक है, यहाँ पर देखिए सारी चीज़ें वही लिखी गई हैं कि 70 में से जब इतने गलत प्रश्न आयोग ने हटाए हैं तो विषय विशेषज्ञ क्या कर रहे थे, किस तरीके से विषय विशेषज्ञ हैं, कैसे इतने बड़े बड़े जो गलतियाँ होती हैं वो होती हैं। ठीक है, और यहाँ पर देखिए दिया गया है कि अभ्यर्थियों का कहना है कि 70 में से 23 सवालों का निरस्त होना या एक से अधिक विकल्प सही होना पूरी चयन प्रक्रिया पर सवाल खड़े करता है। अभ्यर्थियों का यह भी कहना है कि जिन छात्रों ने हटाए गए प्रश्नों को किया ही नहीं उन्हें तो इसका नुकसान हो गया, पर जिन्होंने उन प्रश्नों पर अपना अमूल्य समय खोया है वे 40 से 50 प्रश्नों के बीच लटक गए हैं। जो उत्तर कुंजी जारी की गई उससे भी अभी छात्र संतुष्ट नहीं हैं। उनका कहना है कई सवालों को हटा दिया गया और कई गलत सवाल अभी भी सही माने गए हैं। तो इस तरीके से हाल है। UPHESC हमेशा से विवादों में रहा है, चाहे वो फॉर्म भरने को लेकर के हो, चाहे उत्तर कुंजी को लेकर के हो, और अब संशोधित उत्तर कुंजी जारी की उसमें भी। इसके बाद रिजल्ट जब जारी होता है उसमें भी कई सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। CTET Result को लेकर के अपडेट है। आप लोग जानते हैं कि CTET का रिजल्ट कल 15 फरवरी 2022 को जारी होना था तय शेड्यूल के अनुसार, लेकिन कल दिन भर अभ्यर्थी इंतजार करते रहे। देर शाम तक ये शाम अपडेट मिली कि आज जो है CTET का रिजल्ट नहीं जारी होगा। ठीक है, कल शाम की बात अपडेट है।
और हालांकि आज की अपडेट यहाँ पर देखिए दी गई है कि CTET का जो रिजल्ट है कल जारी नहीं हो पाया, लेकिन आज 16 फरवरी को जो CTET का रिजल्ट है वो जारी होगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये अपडेट है हिंदुस्तान टाइम्स की तरफ से और यहाँ लिखा हुआ है कि Central Board of Secondary Education CBSE is expected to announce the CTET result twenty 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 two today February 16 at CTET official website. यानी 16 फरवरी को आज इसका रिजल्ट जारी होने की संभावना है। और ये जो रिजल्ट है आप लोग government job centre dot com से भी चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा CTET के ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी जो मार्कशीट वगैरह रहेगी वो आपके डिजी लॉकर पर अवेलेबल रहेगी। डिजी लॉकर से आप लोग अपनी मार्कशीट और सर्टिफिकेट डाउनलोड कर पाएंगे, जिस तरीके से पहले सर्टिफिकेट डाउनलोड होते थे, प्रक्रिया सेम वही रहेगी। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है पॉलिटेक्निक एडमिशन्स को लेकर के। पॉलिटेक्निक में प्रवेश के लिए जो भी छात्र इच्छुक हैं उसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है 2022 के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लिखा कि राजकीय अनुदानित एवं निजी पॉलिटेक्निक संस्थानों में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन मंगलवार से शुरू हो गए हैं। नए सत्र में प्रवेश के लिए जो वेबसाइट है वो सामने दी गई है। 17 अप्रैल तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं। संयुक्त प्रवेश परीक्षा के प्रभारी सचिव राम रतन ने बताया कि आवेदन के समय रह गई कमियों को दूर करने का मौका 18 से 22 अप्रैल तक मिलेगा। प्रवेश परीक्षा ऑनलाइन होगी। 6 से 10 जून के बीच प्रवेश परीक्षा होगी। प्रवेश परीक्षा दो पालियों में होगी। यदि अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा होती है तो तीन पाली में परीक्षा भी करवाई जा सकती है। और यहाँ पर कुछ इस बार बदलाव किए गए हैं। पिछले साल क्या था कि आवेदन करने के लिए तीन अलग-अलग तरीके थे, अलग-अलग ग्रुप के लिए अलग-अलग ऑनलाइन फॉर्म रखे गए थे, लेकिन इस बार ऐसा कुछ नहीं किया गया। यहाँ पर देखिए लिखा है कि पॉलिटेक्निक प्रवेश परीक्षा में नए सत्र के आवेदन में बड़ा बदलाव किया गया है। अभी तक अभ्यर्थियों को अलग-अलग ग्रुप में आवेदन करने के लिए तीन फॉर्म भरने पड़ते थे। इस वर्ष से परिषद ने तीनों फॉर्म की एक ही जगह एक ही फॉर्म के माध्यम से सुविधा दे दी है। तो सिर्फ एक ही फॉर्म आपको भरना, उसी में सारे विकल्प आपको मिल जाएंगे जिस भी ग्रुप के लिए आप आवेदन करना चाह रहे हैं। तो ये दोस्तों अपडेट है पॉलिटेक्निक को लेकर के। इसके आवेदन आज कल मंगलवार से प्रारंभ हो चुके हैं। 1440 पॉलिटेक्निक में छात्र छात्राएं प्रवेश के लिए आवेदन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में government job centre dot com website का लिंक दिया गया है, वहां से आप लोग आवेदन कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट है लोक सेवा आयोग से पीसीएस भर्ती को लेकर के। लिखा कट ऑफ के लिए कोर्ट जाएंगे प्रतियोगी छात्र। UPHESC ने पीसीएस 2019 और 20 का अंतिम चयन परिणाम तो जारी कर दिया, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक जारी नहीं किए। आयोग में कई बार ज्ञापन देने के बाद भी कोई सुनवाई न होने पर प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति ने अब कोर्ट में गुहार लगाने का निर्णय लिया है। आयोग ने पीसीएस परीक्षा के साथ ही समीक्षा अधिकारी 2016 एवं 2017 की प्रारंभिक परीक्षा कट ऑफ अंक भी जारी नहीं किए हैं। इसके साथ ही कुछ सीधी भर्तियों में स्क्रीनिंग परीक्षा के कट ऑफ अंक भी जारी नहीं किए गए हैं। प्रतियोगी छात्र समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे और मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि पूर्व में प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के साथ कट ऑफ अंक भी जारी किए जाते थे, लेकिन प्रभात कुमार के कार्यकाल में प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ अंक जारी नहीं किए जाने की प्रक्रिया बंद कर दी गई और अब जो अभ्यर्थी हैं वो कोर्ट जाने की तैयारी कर रहे हैं। पीसीएस 2021 की प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम घोषित हो चुका है, लेकिन उसका भी कट ऑफ जारी नहीं किया गया। तो विभिन्न भर्तियों के कट ऑफ के लिए अभ्यर्थी कोर्ट जाएंगे। यहाँ पर अपडेट राज्य विश्वविद्यालय की परीक्षाओं को लेकर के लिखा है कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह उर्फ रज्जू भैया विश्वविद्यालय के विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं मार्च के पहले सप्ताह और उत्तर प्रदेश राजेश टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की परीक्षाएं मार्च के दूसरे सप्ताह में प्रस्तावित हैं। परीक्षाओं को लेकर के तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। राज्य विश्वविद्यालय में जल्दी इसके लिए परीक्षा समिति की बैठक बुलाए जाने की तैयारी है। ठीक है, साथ में राजेश टंडन जो मुक्त विश्वविद्यालय वहाँ की परीक्षाएं भी दूसरे हफ्ते में शुरू होंगी मार्च में। तो जो कुछ भी अपडेट मिलेगी चैनल के माध्यम से आप लोगों को अपडेट दी जाएगी। ठीक है, इसी तरह के अपडेट पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। यहाँ पर देखिए लिखा है कि अच्छा सेम वही अपडेट है लेकिन दूसरे न्यूज़पेपर की है, तो इसको बताने का कोई मतलब नहीं है। बीएड प्रवेश परीक्षा के बारे में ये न्यूज़पेपर एक जो कटिंग है ये काफ़ी दिनों से वायरल हो रही है, लेकिन जब मैंने अभी कल परसों चेक किया तो अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के माध्यम से जो लोग बीएड करना चाहते हैं उनके लिए अपडेट दी गई है कि 12 फरवरी से आवेदन प्रारंभ होंगे, जो कि 5 मार्च 2022 तक चलेंगे। और आखिरी लेट फीस के साथ पेमेंट करने की जो लास्ट डेट रहेगी वो 11 मार्च रहेगी। और यहाँ पर देखिए लिखा है लखनऊ विश्वविद्यालय में मंगलवार को प्रेस वार्ता में संकाय अध्यक्ष और बीएड प्रदेश समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया कि विश्वविद्यालय को छठी बार यह जिम्मेदारी दी गई है। लेकिन जैसे मैंने लखनऊ विश्वविद्यालय की वेबसाइट चेक किया तो वहाँ पर अभी बीएड के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ नहीं हुए हैं, लेकिन यहाँ पर दिया कि 12 फरवरी से प्रारंभ हो चुके हैं। ठीक है, तो बीएड मामले को लेकर के, बीएड प्रवेश परीक्षा को लेकर के जो कुछ भी अपडेट मिलेगी चैनल के माध्यम से आप लोगों को अपडेट की जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।